दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने Mobile Se Passport Size Photo kaise bana सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपनी जो है passport size photo create करना चाहते हो, बनाना चाहते हो, तो आज मैं आपको ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे कि दोस्तों बड़ी आसानी से कुछ ही मिनटों में आप जो है अपनी एच डी क्वालिटी में पासपोर्ट साइज़ अपनी जो है फ़ोटो बना पाओगे। तो गाइज़ अगर आप भी जाना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने Mobile में गूगल क्रोम में जाना है। क्रोम में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक वेबसाइट सर्च करनी है। सर्च बार पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक वेबसाइट है, एआई वेबसाइट है, कट आउट प्रो, यहाँ पर आपको सर्च करना है। जी हाँ दोस्तों, कट आउट डॉट प्रो इस तरीके से आपको सर्च करना है और इस तरीके से कट आउट प्रो की वेबसाइट आपको शो करेगी। आपको सर्च बार पर क्लिक करके इसको सर्च करना है और यहाँ पर अभी जो है cut out dot pro website यहाँ पर ओपन हो चुकी है। और इसके बाद दोस्तों नीचे की ओर आपको इस तरीके से जो वेबसाइट शो करेगी। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको थ्री लाइन ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपने जो अगर आपने इस पर लॉगिन नहीं करा तो आपको यहाँ पर साइन इन का ऑप्शन मिल जाएगा, या फिर गाइस बाद में भी आप साइन इन कर सकते हो। मैंने ऑलरेडी यहाँ पर लॉगिन कर दिया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है प्रोडक्ट वाला ऑप्शन शो करेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको जो है नीचे की ओर एआई एडिटिंग शो करा है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद पासपोर्ट फोटो ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको पासपोर्ट फोटो पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे इसके बाद आपको अपलोड पर क्लिक करना है। अपलोड पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपकी Mobile की गैलरी ओपन हो जाएगी। जिस भी फोटो को आपको पासपोर्ट साइज़ में बनाना है सिंपली आपको इस फोटो को सिलेक्ट करना है। इसके बाद डन पर क्लिक करना है। आपकी वो फोटो इस वेबसाइट पर यहाँ पर अपलोड हो जाएगी। आपको कुछ टाइम वेट करना है और दोस्तों यहाँ पर वो फोटो जो है पासपोर्ट साइज़ में कन्वर्ट हो जाएगी। सो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर ये जो है फोटो पासपोर्ट साइज़ में कन्वर्ट हो चुकी है। अब गाइज यहाँ पर आपको जो है अगर इसका कलर चेंज करना है तो यहाँ पर आपको कलर ऑप्शन पर क्लिक करके जो भी बैकग्राउंड कलर आप सेट करना चाहते हो अपने अकॉर्डिंग इसका कलर आप चेंज कर सकते हो। अगर आप आउटफिट चेंज करना चाहते हो तो इस तरीके से इस पर क्लिक करके आउटफिट भी यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पर मैन वुमेन आप चूज़ करके यहाँ पर इसका आउटफिट भी यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग आप जो है चेंज कर पाओगे। तो गाइज मैंने यहाँ पर जो है चेंज कर दिया। अगर आपको आउटफिट चेंज करना है तो इस हिसाब से आप जो है चेंज भी कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फिर से इस क्रॉप वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अब जो है यहाँ पर आपको जो है फोटो स्पेसिफिकेशन में गाइस आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पर आपको इंडियन पासपोर्ट यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको जो है अपने को इंडियन पासपोर्ट बनाना तो यहाँ पर इंडियन पासपोर्ट यहाँ पर three point five into three point five लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको जो है इसे सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद दोस्तों नीचे की ओर पेपर साइज यहाँ पर शो करा है, तो पेपर साइज़ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो है पेपर साइज़ में यहाँ पर ए फोर यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर ये सारी फ़ोटोज़ आपके पासपोर्ट साइज़ आ जाएंगे। इसके बाद सिंपली आपको डन पर क्लिक करना है और दोस्तों डन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसे आप डाउनलोड कर पाओगे।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये पासपोर्ट साइज़ आपकी सारी फ़ोटोज़ आपको देखने को मिल जाएगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर डाउनलोड में यहाँ पर इस एरो पर क्लिक करके डाउनलोड में यहाँ पर आपको जेपीजी चूज़ करके आपको इसकी क्वालिटी को 100 परसेंट कर देना है। इसके बाद आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर जैसे आप डाउनलोड पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये जो है आपको डाउनलोड पर क्लिक करना और ये जो आपकी फ़ाइल डाउनलोड हो जाएगी। इसके बाद गाइज़ आप इसे ओपन पर क्लिक करके ओपन कर सकते हो। और उसके बाद गाइज़ आप अपनी passport size photo को आप जो है प्रिंट आउट निकलवा सकते हो। यहाँ पर आपकी जो इतनी सारी फ़ोटोज़ यहाँ पर आपकी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोज़ बन चुकी है। तो इस तरीके से गाइज़ आप अपने Mobile se कुछ ही मिनट में आप जो है अपनी passport size photo जो है बना सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।